नमस्कार व्यूवर्स, आपका अपने चैनल Suman Handicraft में आज फिर से एक बार स्वागत है। व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों को कुछ संदेश देना चाहती हूँ। वो ये है कि हमारे जीवन में कुछ शब्द ऐसे होते हैं कि जैसे कि लापरवाही और भूल, इन शब्दों का कोई स्कोप नहीं होना चाहिए। अगर इन शब्दों का हमारे जीवन में स्कोप है तो हमारे साथ बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो सकती है। आज मेरे ही घर में ऐसा ही हुआ। हुआ यूँ कि आ, कल मेरे बच्चों को बाहर जाना था और जब बाहर जाते हैं तो फिर मेरी बहू को थोड़ी आदत ये है कि जाने से पहले वो प्रेस मारती है अपने कपड़ों पर, प्रेस लग करती है। तो उसने भी ऐसा ही किया, कल प्रेस करी और फिर प्रेस करने के बाद में उसने ना तो स्विच बोर्ड से स्विच को ऑफ़ किया और ना ही वहाँ से प्लग निकाला, ऐसे ही लगा छोड़ दिया और प्रेस को भी ऐसे नहीं रखा, ऐसे ही पट छोड़ दिया। और फिर वो धीरे धीरे आग सी लगती रही। मैंने भी ध्यान नहीं किया, मैं बाहर की तरफ सो गई आके और पूरी रात ऐसी सी लगती थी। जब अर्ली मॉर्निंग मैं सुबह उठी तो मैंने देखा लॉबी में सारी में धुआँ ही धुआँ था, सांस लेना भी भारी हो रहा था। तो फिर समझ नहीं आया कि क्या हुआ। ये तो समझ गई कि भी प्रेस होगी वहाँ पर हो गया होगा फिर, लेकिन अंदर वाले रूम में गई तो वहाँ भी कोई धुआँ नहीं था। फिर आ, सोचा कि शायद ऊपर वालों ने कुछ किया हो, उसकी वजह से धुआँ हो गया हो। तो फिर ऊपर वालों ने सुना नहीं, मैंने फ़ोन भी किया, आवाज़ लगाई, लेकिन नहीं सुना। फिर मैं अंदर की तरफ गई, फिर बच्चों के रूम में गई तो देखा वहाँ भी काफ़ी धुआँ था। और फिर उससे अंदर जैसे ही मैंने झाँका तो जहाँ पे हम लोग प्रेस करते हैं वह एक बॉक्स है और उसमें गर्म कपड़े होते हैं सारे, उसके ऊपर भी कपड़े रखे हुए थे, बच्चों की यूनिफॉर्म वगैरह भी थी वहाँ पे। तो पूरे बॉक्स के ऊपर इतनी ऊँची ऊँची आग जल रही थी। तो बस मैं समझ गई ये तो प्रेस का ही कमाल है। तो फिर मैंने ऊपर वालों को आवाज़ लगाई, पैक वालों को, तो वो आए पीछे से वहाँ से और फिर मैंने कहा यहाँ तो आग लग गई है। और ये फिर वो भी बोले कि चलो लाइन काट देते हैं पहले। फिर मैंने लाइन काटा और फिर इतने में ही उनका बेटा भी आ गया और जो पाइप से पानी से और पाइप से हमने उसको गैस सारी आग को शांत किया। ऊपर से पाइप आ गया और एक पाइप मेरा था, दोनों पाइप से लेकर पूरी आग को शांत किया। और जब वह संदूक के ऊपर की आग शांत हो गई, उसके बाद में जब वह संदूक ठंडा भी हो गया, उसके बाद हमने खोल के देखा तो उसमें अंदर भी आग जल रही थी, अंदर भी आग लगी हुई थी। तो फिर अंदर फिर पानी चलाया उसमें। जब कपड़े बिल्कुल ठंडे हो गए तो फिर वो कपड़े बाहर निकाले। इतने में ही हमारे जो आगे रहते हैं वो भी आ गए। फिर इन लोगों ने मेरी काफ़ी हेल्प की और कपड़े सारे बाहर रखवाए इन लोगों ने और फिर बॉक्स को भी दोनों ने उठा के बाहर रखा। तो अब ये कहने का मतलब तो यह है कि अगर हमारे जीवन में छोटी सी भी लापरवाही या भूल होती है, उसके द्वारा बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो सकती है। तो अब ये देखिए, हमारे ही घर में देखिए कपड़ों के ऊपर ही भी थी, अगर वहाँ पे कोई बच्चा सोया होता तो दम घुट सकता था।
तो चलो कपड़ों के ऊपर ही बीत गई, कोई बात नहीं, लेकिन आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है, मेरी प्रार्थना है कि आप अपने बच्चों को समझाएं कि अगर लापरवाही और भूल सब ज़रा भी उनके पास है तो उसको हटा दें वहाँ से, अपने जीवन से उसको हटाएं बिल्कुल भी। और मैं अभी आपको अपने बॉक्स का भी एक नज़ारा दिखाऊंगी कि क्या हो गया है बॉक्स का, और कपड़ों को भी दिखाऊंगी। देखिएगा, कपड़े देखिए, ये एक भी कपड़ा इनमें पहनने लायक नहीं बचा है। और अब रूम में भी चलती हूँ, रूम में दिखाऊंगी आपको, पर रूम बच ही गया चारों तरफ। अगर आग उसमें लग जाती तो पूरा घर ही जलकर राख हो जाता। तो thank God कि भगवान ने बचा लिया, कपड़ों पे ही बीती।
देखिए, मैं अपनी वीडियो यहीं पे समाप्त करती हूँ और अगर आप लोगों को जागरूक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Take care, bye bye.